तो एक बार फिर बॉलीवुड, जिसे मैं कराचीवुड और उर्दूवुड भी कहता हूं, एक और अपना नमूना लेकर सामने आ रहा है। इसका टीज़र यानी कि ट्रेलर जो है वो इस समय यूट्यूब पर चल रहा है और इस ट्रेलर का नाम है रावण लीला। रामलीला नहीं, रावण लीला। रावण भी लीला करते हैं यहाँ पर। और इसमें जैसा कि नाम से पता चल रहा है, जितनी भी बेहूदगी, जितनी भी घटियापन की हदें पार की जा सकती हैं सनातन धर्म को लेकर, वो इस ट्रेलर में देखने को मिल रही है। और जितने भी हिंदू धर्म को मानने वाले हैं, मुझे यकीन है कि कई लोग तो ये पूरा ट्रेलर भी नहीं देख पाएंगे, इस कदर इसमें वाहियात चीज़ें दिखाई गई हैं। आखिर हमेशा से ही बॉलीवुड सनातन धर्म को ही टारगेट क्यों करता है? हाल ही में हम देख रहे हैं कभी आश्रम फिल्म आ रही है, सीरीज़ आ रही है, कभी पीके फिल्म आ रही है, और लगातार बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं जिसमें हम चर्चा करेंगे कि क्यों लगातार बॉलीवुड का एजेंडा बन गया है सनातन धर्म के मान्यताओं को छिन्न भिन्न करने का। क्या कभी दूसरे मजहब या रिलीजन के खिलाफ भी, या माफ़ कीजिएगा उनके बारे में भी, क्या कभी बॉलीवुड इतनी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का इस्तेमाल करेंगे? लेकिन अब भोपाल के एक वकील ने इनके खिलाफ एक बड़ा जंग का ऐलान कर दिया है। एक ऐसी जंग जो कि बहुत आगे तक जाएगी और जिसमें इन तमाम पहलुओं को रोकने की पूरी जद्दोजहद की जाएगी। आइए आपसे तारुफ कराते हैं भोपाल के युवा वकील आनंद शर्मा जी से। आनंद जी, आपको बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार आशु जी।
आनंद जी, ये जो रावण लीला का ट्रेलर आपने देखा, उसके बाद आपके मन में क्या है और आप क्या कुछ करने जा रहे हैं?
ये जब ट्रेलर मेरे नॉलेज में आया, मैंने जब ये ट्रेलर को देखा, मुझे इतना गुस्सा आया इस ट्रेलर को देखने के बाद कि जिन प्रभु श्री राम की हम पूजा करते हैं, जिन सीता माता को हम अपनी आराध्य मानते हैं, उनके बारे में ये इस प्रकार की फिल्म बनाने के बारे में सोच भी कैसे सकते हैं। हम हिंदू बहुसंख्यक राष्ट्र में रहते हैं और यहाँ पर इस प्रकार की फिल्मों का निर्माण निरंतर हो रहा है। इनके अंदर इतनी हिम्मत कैसे है कि ये इस प्रकार की फिल्में बना सकते हैं, और एक बार नहीं, दो बार नहीं। मुझे लगता है कि इनका एक तो एक सॉफ्ट टारगेट ये रखते हैं, क्योंकि इन्हें पता है कि इनका कुछ होगा नहीं। इनको ये लगता है कि हम इस प्रकार की फिल्में बनाएंगे तो हमारे साथ कुछ कोई नहीं करेगा, पब्लिसिटी अलग मिलेगी। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा और इसके खिलाफ पूरे राष्ट्रीय स्तर पर इनका विरोध होना चाहिए। राष्ट्रीय क्या बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर इसका विरोध होना चाहिए इन चीज़ों का, और इस प्रकार की फिल्में बनाने वालों को कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए, ताकि दूसरों को भी मैसेज जाए इस चीज़ का कि इस प्रकार आप जो है सनातन हिंदू धर्म के किसी भी देवी देवता के बारे में या आराध्य भगवान के बारे में आप इस प्रकार की कोई गलत, किसी भी प्रकार की आपत्तिजनक आप फिल्म क्या, ट्रेलर क्या, कोई ऐड क्या, आप कुछ भी बनाने के बारे में नहीं सोच सकते।
आनंद जी, आपने एफआईआर दर्ज कराई है, क्या है उस एफआईआर में और उसमें किन किन लोगों को आपने आरोपी बनाया?
देखिए, ये मूवी जो बनाई गई है रावण लीला, एक तो आपने देखा इसका टाइटल ही अपने आप में एक बहुत ज़्यादा एक ऑफेंसिव है और उसके अंदर जो चीज़ें दिखाई गई हैं, जो इनके निर्माता हैं, हार्दिक गज्जर कोई हैं इसके फिल्म के निर्माता प्रोड्यूसर सब जो वही हैं, और जो इसके मेन एक्टर हैं प्रतीक गांधी, जिनको कि स्कैम 92 मूवी में काफ़ी अप्रिशिएट किया गया था, वो है, और इनकी जो एक्ट्रेस हैं और काफ़ी जो भी कलाकार हैं उन सबको हमने इसमें जो है उनके खिलाफ जो है शिकायत दर्ज कराई है MP नगर थाने में।
जी, इसमें जो शिकायत दर्ज कराई है उसमें क्या आपने बताया कि धार्मिक भावनाओं को आहत करने का भी आपने इसमें शिकायत की है, इन पे क्या कुछ कार्रवाई हो सकती है?
जी बिल्कुल, इन पे कार्रवाई हो सकती है, इन्हें बुलाया भी जाएगा यहाँ पर और इनके खिलाफ कोर्ट में मुकदमा चलेगा कि भाई आपने इस प्रकार की फिल्म बनाई कैसे। दरअसल अभी तक होता यह आया है कि इस प्रकार की फिल्में ये लोग बनाते हैं और बनाने के बाद जो है इन पर कोई एक्शन इतना ज़्यादा लिया नहीं जाता, क्योंकि अगर इन पर एक्शन लिया जाएगा तो आने वाले समय में दूसरों को भी इस चीज़ से अवेयर रहेंगे कि भाई हमें इस प्रकार की फिल्में नहीं बनानी है। परंतु लोग ये सोचते हैं कि ठीक है जो चल रहा है चल रहा है, देख के इग्नोर कर देते हैं कई लोग। परंतु चूंकि मैं एक अधिवक्ता होने के साथ सबसे पहले मैं एक सनातन धर्म का अनुयायी हूँ, तो मेरे प्रभु आराध्य जिनकी मैं पूजा करता हूँ उनके बारे में मैं इस प्रकार की अपमानजनक कोई भी टिप्पणी या किसी प्रकार का कोई ऐसा दृश्य मैं देख नहीं सकता हूँ। और मुझे पूरा यकीन है कि इसको लेके सभी आक्रोशित होंगे और मुझे काफ़ी लोग जो है इस चीज़ को लेकर के मेरे तरह ही पूरे हिंदुस्तान में जगह जगह भी इसके अगेंस्ट में जो है FIR होनी चाहिए।
आनंद जी, ये चलन में आ रहा है और बहुत लंबे समय से है कि टीवी सीरियल्स के माध्यम से, वेब सीरीज आजकल और फिल्मों के माध्यम से सनातन धर्म के जो आराध्य देव हैं, जो हमारे देवी देवता हैं, जो हमारे पूज्य हैं, जो हमारी धार्मिक आस्था के प्रतीक हैं, उनको जिस तरीके से पेश किया जाता है और जिस तरह से पूरी जो रामायण की पूरी मान्यताओं को इसमें छिन्न भिन्न कर दिया गया इसमें रावण लीला में, तो ये जो विचारधारा है इसको क्या सांस्कृतिक आतंकवाद नहीं कहा जाएगा? क्या इसको सांस्कृतिक जिहाद नहीं कहा जाएगा?
बिल्कुल, ये भाई अगर आप देखेंगे, आप किसी दूसरे और भी कोई धर्म के प्रति ये कभी फिल्में बनाते नहीं हैं, क्योंकि इनको पता है कि अगर ये बनाएंगे तो इनके साथ जो चीज़ें होंगी ये फिर झेल नहीं पाएंगे वो चीज़ें। परंतु हमेशा आरोप यही लगता है कि हिंदू असहिष्णु है, हिंदू असहिष्णु है, जबकि हकीकत ये है कि हम इतने सहिष्णु हैं कि जो इतने वर्षों से ये चीज़ें जो है हम झेल रहे हैं। जबकि कोई भी अगर बहुसंख्यक किसी जो दूसरे धर्म के अगर बहुसंख्यकों के देश में इस प्रकार की कोई फिल्म बनाने के बारे में सोच भी नहीं सकता। तो ये सीरियल आप देखेंगे, बिल्कुल लाइन से एक सीरीज़ आप देखेंगे, आप इवन पिछले अगर आप 10 साल 20 साल 25 साल आप हिस्ट्री उठा के देखेंगे तो लगातार हर थोड़े दिन में इस प्रकार की एक कोई फिल्म आ जाती है जिसमें कि यह हमारी धार्मिक भावनाओं पर ठेस पहुंचाते हैं, क्योंकि इनको पता है कि इनको भी कहीं ना कहीं किसी प्रकार का सपोर्ट हासिल है। तो ये बिल्कुल आप जो कह सकते हैं कि ये किसी प्रकार से जो हमको सॉफ्ट टारगेट समझते हैं, इसीलिए बार बार टारगेट करते हैं, क्योंकि इनका कुछ होता नहीं है। परंतु अब ऐसा नहीं होगा, जो हिंदू भी जागरूक है देश का, और इस प्रकार की फिल्मों का विरोध होना चाहिए और पूरे इंटरनेशनल लेवल पे होना चाहिए और इनको बिल्कुल बैन कर देना चाहिए।
जैसे रावण लीला के ट्रेलर में जो रावण के जो किरदार निभा रहे हैं प्रतीक गांधी, वो राम का किरदार निभा रहे जो कैरेक्टर है उससे कहते हैं कि देखिए हमारी बहन का आपने अपमान किया तो हमने आपकी स्त्री उठा ली, उसके बावजूद भी आप हमारे जो भाई हैं, हमारे बेटे हैं, वो शहीद हुए। शहीद, अब देखिए शब्द का इस्तेमाल देखिए, वो शहीद हुए। कौन? रावण के बेटे भाई। और उसके बावजूद भी लंका हमारी जली। और फिर जो राम का जो कैरेक्टर है वो ये समझाने के बजाय कि भैया आपकी बहन का अपमान नहीं हुआ है, वो पहले खुद उनने निवेदन किया था शादी का लक्ष्मण जी से, रामचंद्र जी से, और जब उन दोनों ने इनकार कर दिया तो वो सीता माता को खाने के लिए दौड़ी थी। सीता माता जो कि एक स्त्री है, उनकी रक्षा करने के लिए रावण की बहन जो है शूर्पणखा, उसकी नाक काटी गई थी। उनसे पहले रक्षा की गई थी उनको बचाने के लिए, राक्षसी थी। तो ये तो राम जी जो किरदार निभा रहे थे उनको ये डायलॉग नहीं दिया गया। और जो उसके बाद जो अधर्म का साथ दे रहे थे रावण का, आनंद जी, मेघनाथ भी, कुंभकर्ण भी, जो पूरे उनके जो राक्षस जो वो थे, भाई बंधु थे, वो अधर्म का साथ दे रहे थे। रामचंद्र जी ने तो उनको कई बार अपना दूत भेजकर ये समझाने की कोशिश की कि आप गलत कर रहे हैं। इससे बड़ी सहिष्णुता क्या होगी कि किसी की धर्म पत्नी को उठा के लेकर उसके बावजूद भी वो कह रहे हैं कि देखिए आप अभी भी उनको छोड़ दीजिए। और आप किस तरह से देखिए रावण को ग्लोरीफाई किया जा रहा है। वो रावण जिसको मैं मेरे दर्शकों को मैं बताना चाहूंगा, आनंद शर्मा जी भी श्री राम भक्त हैं और हम सभी जो जानते हैं, रावण एक ऐसा आताताई था जो कि बलात् जो है महिलाओं को उठा ले जाया करता था। और उसकी इसी आदतों की वजह से जब उसने स्वर्ग की अप्सरा रंभा के साथ भी बलात् कोशिश करने की कोशिश की उसने, तो कुबेर ने उन्हें श्राप दिया कि आगे से अगर तुमने ऐसा किया तो तुम्हारे सिर के 100 टुकड़े हो जाएंगे। इसकी वजह से उस सीता माता के साथ कोई गलत हरकत नहीं कर पाते श्राप की वजह से। तो कोई उसने वो कोई बहुत महिमा मंडित तो कोई वो एक वो बेहतर किरदार नहीं था जिसे जिस तरह से इस ट्रेलर में दिखाने की कोशिश की गई है। और सबसे बड़ी बात, ये सबसे अहम पहलू मैं चाहूंगा आनंद जी उसमें बताएं कि क्या किसी भी धर्म ग्रंथ को लेकर, चाहे वो गीता हो चाहे रामायण हो, क्या ये इजाजत दी जा सकती है कि उसके तथ्यों को, उसके पूरे पौराणिकता को, उसको तोड़ मरोड़ के पेश कर दिया जाए, उसको पूरी तरह से बदल दिया जाए? ये इस हद तक करने की वजह क्या आपको लग रही है? क्योंकि ये जो फिल्में मैं हिंदुओं के खिलाफ पाकिस्तान में देखता हूँ, जो कराची और लाहौर में बनती हैं, वो बिल्कुल वैसी की फिल्में, वैसी लगभग फिल्में अब बॉलीवुड में भी बनने लगी हैं, तो ये दोनों में तो बिल्कुल समानता आ गई है।
जी, अब अक्सर हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे जो ऐसे फिल्म मेकर हैं जो कि पाकिस्तान की बहुत हमेशा प्रशंसा करते हुए आपको मिलेंगे और इस प्रकार के आपको बहुत सारे स्टेटमेंट भी मिल जाएंगे उनके, और वहाँ के कलाकारों को भी ये लोग यहाँ पर काम देते हैं, जबकि भाई आपके यहाँ पर इंडिया में इतने टैलेंटेड लोग हैं, आपको उनको काम देना चाहिए, लेकिन ये वहाँ के लोगों को यहाँ पर काम देते हैं बॉलीवुड के लोग। और ये जो आपने क्वेश्चन किया कि भाई इसमें वो जिस प्रकार से उन्होंने क्वेश्चन, ये जो संवाद दिखाया है रावण और राम के बीच का, ये बहुत ज़्यादा ऑफेंसिव है, क्योंकि इनका जो टारगेट है वो टारगेट ही यही है कि हमको है ना हिंदुओं को ये बताना है कि तुम गलत व्यक्ति की उपासना कर रहे हो। ये इनका एक्चुअल मेन मोटिव है।
क्योंकि सबको पता है पूरे हिंदुस्तान में जो है सब पूरे हिंदू धर्म के अनुयायी श्री राम की पूजा करते हैं। इस प्रकार से ये स्टेटमेंट देना या हमारे धार्मिक जो ग्रंथ हैं उनके बारे में क्वेश्चन करना, हमारी उपासना, हमारी श्रद्धा, हमारी आराधना की जो हमारी पद्धति है उस पर क्वेश्चन करना, ये बहुत ज़्यादा गलत है, बहुत ज़्यादा गलत है। और जो इन्होंने जो हमारे तथ्यों को तोड़ मरोड़ करके दिखाना चाह रहे हैं कि जो कि एक बुराई का प्रतीक है, दशहरा हम क्यों मनाते हैं, अधर्म पर जो है धर्म की विजय के उपलक्ष्य में हम मनाते हैं। इन्होंने जो उसकी रिलीजिंग डेट रखी है वो भी दशहरा के दिन रखी है कि भाई उसके ट्रेलर में लिखा दिखता है कि this Dussehra releasing Ravan Leela, ये इनका जो है मोटिव है।
ये बहुत महत्वपूर्ण बात की आनंद जी आपने।
उस पर आपको टैगलाइन दिखेगी उसके ट्रेलर में कि वो ये चाहते हैं कि भाई दशहरे पे आप जो है प्रभु श्री राम की पूजा ना करो, आप रावण जो है उसको ग्लोरीफाई करो।
जी
ये इनका इंटेंशन नज़र आ रहा है इसको देखने पर।
जी। और आनंद जी आपने बताया कि जब ये इस पे कंट्रोवर्सी शुरू हुई इस ट्रेलर को लेकर, तो ये ट्रेलर को भी कहीं ना कहीं उसको गायब करने की कोशिश की।
जी, जो जिस URL पे आपको ये ट्रेलर नज़र आ रहा था, इनके जब 5-6 मिलियन लोगों ने इसको देख लिया, उसके बाद इनको भी जब समझ में आया कि कुछ मीडिया वालों ने भी इस पे नज़र डाली कि भाई ये राम की नहीं रावण की जो है पूजा करनी है हमको, इस प्रकार के मीडिया में भी कुछ एक दो चैनल्स में इन्होंने दिखाया गया। तो उसके बाद इनको जब समझ में आया कि इस पर हमारे अगेंस्ट में कुछ एक्शन हो सकता है, तो सेम URL पर इन्होंने एक तो मूवी का नाम भी बदल दिया, रावण लीला से बदल कर इन्होंने उस मूवी का नाम भवाई कुछ इस टाइप से नाम रख दिया और पूरा ट्रेलर ही चेंज कर दिया। जो ट्रेलर आ रहा था उसमें जो कुछ सीन्स थे वो जो मुझे लगता है ये सिर्फ चाहते हैं कि हमारी मूवी किसी प्रकार से हिट हो जाए, कि भाई लोगों को ये लगे कि हाँ ये फिल्म में ऐसी चीज़ें हैं, और फिर जो है उसके बाद से हटा दें।
नहीं, वो वीडियो तो वायरल हो गया ना, वीडियो वहां तक पहुंच गया।
वीडियो वायरल हो गया, आपने बनाया कैसे?
आपने पहले फिल्म का नाम लवरात्रि रख दिया था, नवरात्रि का नाम, फिर बाद में आप उसको बदलते हैं, पहले आप उसको, लेकिन आपने पहले मैसेज तो कम्युनिकेट कर दिया।
जी, वो ये इस प्रकार के स्टंट क्या इनको दो तरफा फ़ायदा होता है, नहीं तो अगर ये इस प्रकार का नाम नहीं रखते तो आप और हम आज शायद इसकी चर्चा नहीं कर रहे होते। ये इनका इंटेंशन भी ये होता है कि हमारी मूवी जो है किसी भी प्रकार से जो है फेम में आ जाए कहीं से भी, इसी वजह से ये जो है, और इनको पता है कि कुछ इनका होना नहीं है, इनको ऐसा अंदर से कहीं से इनके भी कोई आकाओं ने इनको कुछ शय दे रखी है कि इनको लगता है कि भाई हमें सपोर्ट है किसी चीज़ से।
अच्छा, कई मीडिया संस्थान जो हैं उसमें बड़े राष्ट्रीय पेपर भी, न्यूज़पेपर भी शामिल हैं, उसमें चैनल्स भी शामिल हैं, वो कह रहे हैं कि साहब ये अंधविश्वास के खिलाफ एक बड़ी मूवी की है, प्रतीक गांधी बहुत अच्छा उन्होंने किरदार निभाया है। अरे भाई ये बताइए कि भगवान श्री राम पर विश्वास रखना अंधविश्वास है?
ये तो बहुत ही शर्मनाक है अगर किसी न्यूज़पेपर ने अगर ये इस प्रकार का स्टेटमेंट दिया है, या क्योंकि अगर ये यही सेम चीज़ अगर ये किसी और धर्म के खिलाफ अगर ये लिखेंगे, इसी प्रकार का स्टेटमेंट देंगे, या ये प्रतीक गांधी और ये हार्दिक गज्जर जैसे लोग अगर किसी दूसरे धर्म के खिलाफ इस प्रकार के अगर मूवी बना देंगे तो फिर उनको फिर जो है उनको पता चलेगा कि भाई कि सहिष्णुता और असहिष्णुता में क्या अंतर होता है।
बिल्कुल। और हम ये बातचीत करने के दौरान हम लोग लगातार ये बात कह रहे हैं कि किसी और धर्म या मजहब या रिलीजन के खिलाफ भी या इस तरह की जिनसे भावनाएं आहत होती हैं, किसी को भी करने की इजाजत नहीं दी जा सकती अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की आड़ में। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी जो है मान्यताओं को कुछ भी तोड़ मरोड़ के पेश करेंगे। और लगातार मुझे लगता है कि ये एक जो साइकोलॉजी बनाई जा रही है उसके पीछे बड़ा रीजन जो है वो हिंदुओं की जो धार्मिक भावना है उसको कमजोर करना। जो नई जो पीढ़ी आ रही है जिनके लिए बॉलीवुड के जो हीरो हीरोइन है वो अपने आप में एक स्टार्स रहते हैं, उनको बड़े मानते हैं, तो कहीं ना कहीं उस एक कंफ्यूज स्टेट कर दिया जा रहा है। अब देखिए हमारे शिक्षा में हमारी भारतीय जो हमको एजुकेशन पॉलिसी बना रखी है उसमें हिंदू देवी देवताओं के बारे में नहीं पढ़ाया जा सकता, लेकिन वहीं क्रिश्चियन स्कूल अपने धार्मिक किताबों को पढ़ा सकते हैं, मदरसों में उनकी धार्मिक किताबें पढ़ाई जा सकती हैं। यानी कि हिंदू का जो बच्चा होगा स्कूल में उसको कोई भी धार्मिक किताबें नहीं पढ़ाई जाएगी। अब ये भी देखिए कि किस तरह से मंदिरों के जो पुजारी हैं उन्हें सिर्फ 1000 रुपये का मानदेय मिलता है, कई जगह तो वो भी नहीं मिलता। लेकिन अब देखिए क्रिश्चियंस के जो उनकी जो माइनॉरिटी ऑर्गेनाइजेशन है या मदरसा है तो उनको माइनॉरिटी कमीशन की तरफ से उनको तमाम सुविधाएं दी जाती हैं, तो वो अपनी रिलीजियस एक्टिविटीज़ को, अपनी धार्मिक गतिविधियों को आराम से पढ़ाते हैं। अच्छी बात है, वो कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वहाँ उनके जो बच्चे हैं उनको सब शिक्षा दीक्षा दी जाती रहती है। यहाँ पर अब हिंदुओं के बच्चों को वो भी नसीब नहीं होता है। उसके बाद जो फिल्मों से जो वो देखते हैं कि चलिए सीरियल आ रहा है या फिल्म आ रही है, तो उनके दिमाग में तो यही आएगा कि सब ये जो रावण है वही सही है, ये जो कंस है वही सही है, सीता माता जो डांस कर रही है, जो महिला दिखा रहे हैं वो है, सीता माता का जो त्याग है, बलिदान है, जो उन्होंने अपने जो खुद अपने पति के साथ में उन अपने पति की प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए वो उनके साथ वन में चली गई, 14 वर्ष तक वनवास उन्होंने काटा। रावण जो उनका अपहरण करके ले गया था वहां पर उन्होंने अपने सतीत्व की रक्षा की, दो दो बार अग्नि परीक्षा दी है, उन्होंने अपने बच्चों को कितने संस्कार दिए, लव और कुश को, इस बारे में कुछ भी नहीं बताया जाता और वो एक कैरेक्टर वो बना दिया जाता है, उसको फिर वहां पर नृत्य करते हुए दिखाता है, डांस करते हुए दिखाया जाता है, रोमांस करते हुए दिखाया जाता है। ये शर्म नहीं आती ना?
बिल्कुल। और ये सब करने के बाद वो बता रहे हैं कि भाई रावण अपने भाइयों को शहीद बता रहा है। अरे भाई, शहीद वो होता है जो अपने देश के लिए अपनी जान देता है, अपनी कुर्बानी देता है।
शहीद शब्द कहाँ से आ रहा है?
जैसे हमारे जो सैनिक होते हैं जो बॉर्डर में खड़े होते हैं,
वध किया गया था, वध, शहीद नहीं थे वो।
उनको इस प्रकार से महिमा मंडन करना ये तो बिल्कुल बर्दाश्त ही नहीं किया जाना चाहिए।
बिल्कुल आनंद जी, हम आपको शुभकामनाएं देंगे और हम चाहेंगे कि आप उन टीवी सीरियल्स पे भी कुछ करें, क्योंकि कोई भी कहानी उठा के लेकर है और उसको दिखाना चालू कर दिया जाता है। मतलब समझ में नहीं आते कौन से रिसर्च किए उन्होंने। राधा दिखाएंगे तो राधा को सिर्फ वो दिखाएंगे कि साहब ये लव बर्ड्स की तरह उनको दिखाया जाएगा, प्रेमी युगल की तरह राधा और कृष्ण को दिखाया जाएगा, उनको डांस करते दिखाया जाएगा, फिर बोलेंगे तुम करो तो रासलीला, हम करें तो कैरेक्टर ढीला, गाना बना देंगे।
बिल्कुल, ये मैं इस आपके इंटरव्यू के माध्यम से मैं तमाम हमारे जो सनातन धर्म के अनुयायी हैं, हमारे भाई बहन जो भी ये इंटरव्यू को अगर देख रहे हैं, तो मैं उन्हें संदेश देना चाहता हूँ कि आप Facebook, Twitter, Instagram, YouTube किसी भी चैनल पे अगर आप कहीं भी किसी भी प्रकार की अगर कोई भी इस प्रकार के आप आपत्तिजनक कोई भी है ना हमारे सनातन धर्म के विरुद्ध कोई भी कार्य देखें आप, किसी भी हमारे हिंदू देवी देवता का आराध्य का अपमान होते हुए आप देखें तो आप चुप ना बैठें, आप उसके अगेंस्ट में ज़रूर एक्शन लें, क्योंकि अगर आपकी जो चुप्पी है वही इनको बढ़ावा दे रही है। आप और हमको चुप नहीं रहना है, इसके खिलाफ हमको एक्शन लेना चाहिए।
भारत एक लोकतांत्रिक देश है और आपने एक लोकतांत्रिक तरीका उठाया है उनका विरोध करने का। क्या आप अपने साथी अधिवक्ताओं से यानी कि वकील साथियों से भी, देश भर के वकीलों से भी आप अपील करेंगे कि वो अपने स्तर पर भी इसका विरोध करें, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें?
जी बिल्कुल, मैं निश्चित रूप से ये बात कहना चाहूँगा, मेरे सारे अधिवक्ता भाई बहन जो भी हैं, ये अगर मेरी बात सुन रहे हैं तो मैं उन सबसे अनुरोध करना चाहूँगा कि अगर आप देखते हैं इस प्रकार की किसी भी एक्टिविटी जो हो रही है, ये एक प्लान्ड वे में हो रही है जो भी एक्टिविटी, तो लगातार निरंतर आप देख रहे हैं फिल्में जो बनाई जा रही हैं या टीवी सीरियल्स के माध्यम से, या अब विज्ञापन भी मैं देख रहा हूँ कुछ जो है इस प्रकार से बनाए जाते हैं कि जिसमें हमको हिंदुओं को जो है थोड़ा अपमानित करने का प्रयास किया जाता है। तो ऐसे कोई भी आपको एक्टिविटी लगती है तो आपको प्लीज़ उसमें एक्शन ज़रूर लेना चाहिए।
आप सूचना प्रसारण मंत्रालय और गृह मंत्री जी से भी दरख्वास्त करेंगे कि इस पर कड़ी कार्रवाई की जाए, उस पर कोई रूलिंग्स आए। सेंसर बोर्ड अगर अपना काम नहीं कर रहा है तो ये सिर्फ सेंसर बोर्ड ही।
सेंसर बोर्ड है किस लिए, मुझे तो ये समझ में नहीं आता कि ऐसी फिल्में सेंसर से पास कैसे हो जाती हैं, ट्रेलर कैसे पास हो जाते हैं, ट्रेलर इनके कैसे रिलीज हो जाते हैं। सेंसर बोर्ड का काम क्या है? अगर इस प्रकार की लगातार निरंतर चीज़ें आ रही हैं तो सेंसर बोर्ड कर क्या रहा है, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है। ऐसे तो सेंसर बोर्ड का कोई औचित्य नहीं है किसी प्रकार के सेंसर बोर्ड का।
बिल्कुल सही कहा, सेंसर बोर्ड का तो इसमें कोई औचित्य समझ में नहीं आ रही कि पास कैसे हो रही है, किस तरह की मतलब धार्मिक भावनाएं आहत होती है या कुछ लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बनती है, कोई अगर अपना उसको नाराजगी जाहिर करता है तो उसका जिम्मेदार कौन होगा?
बिल्कुल, सेंसर बोर्ड अपना काम ठीक से कर नहीं रहा है मुझे जो लगता है, क्योंकि रिसेंटली इतनी सारी जो है अभी देखिए अपने तांडव को भी देखा, फिर अभी ये रिसेंटली फिर ये मूवी आ गई है, और अभी न जाने और आश्रम जो है उसमें भी बहुत गलत दिखाया गया है। तो ये इस प्रकार की जो फिल्में बन रही हैं इनको सेंसर बोर्ड अप्रूव कर रहा है, तो सेंसर बोर्ड को भी कहीं ना कहीं मैं कटघरे में खड़ा करना चाहूँगा कि भाई उस पर भी क्वेश्चन हो, उनसे भी क्वेश्चन हो, और जो लोग वहाँ बैठे हुए हैं या तो उनको हटाया जाए अगर काम से ठीक से नहीं कर रहे हैं तो सही लोगों को बैठाया जाए जो एक्चुअल में कुछ काम करें। क्योंकि अगर आप सेंसर बोर्ड का काम ये है कि भाई आपको जो है सारे पैरामीटर्स पे अगर मूवी आपकी सही बैठ रही है तो आपको उसे जो है क्लियरेंस देना है, लेकिन आप कुछ भी दे दे रहे हो आप क्लियरेंस, तो ये भी एक समझ से परे चीज़ है।
अनिल जी, क्या आप उन कलाकारों को भी यहाँ पर एक नसीहत देना चाहेंगे कि जो क्षणिक पॉपुलैरिटी के लिए या कुछ पैसों के लालच में इस तरह के किरदार निभाते हैं जो सनातन धर्म की धार्मिक भावनाओं को आहत करते हैं, तो क्या उन किरदारों को भी आप कुछ यहाँ पे नसीहत देना चाहेंगे?
जी, मैं बिल्कुल नसीहत देना चाहता हूँ, इनफैक्ट चेतावनी देना चाहता हूँ कि अगर इस प्रकार की आप फिल्मों में आप काम करेंगे, आप ये मैसेज देने का प्रयास करेंगे कि भाई हम तो हिंदू धर्म के देवी देवताओं का अपमान करते रहेंगे और हम लोग आपका कुछ कर नहीं पाएंगे, या आप इस प्रकार की एक्टिविटी में इन्वॉल्व रहेंगे, तो ये आपकी बहुत बड़ी गलतफहमी है, आपके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा और अगर आपने इस चीज़ को कंटिन्यू रखा तो आप फिर जेल की भी हवा आपको खानी पड़ सकती है।
तो आनंद जी, आप ये बड़ी कैंपेन चला रहे हैं, हम चाहेंगे कि आपका नंबर भी दर्शकों तक पहुंचे और अगर वो भी इस मुहिम में शामिल होना चाहें तो आप तक वो अपनी आवाज़ और संदेश पहुंचा सके, क्योंकि आप एक अधिवक्ता हैं, आप बड़े स्तर पर लोकतांत्रिक तरीके से, कानूनी तरीके से तमाम जो जिनकी भावनाएं आहत हुई हैं उनका पक्ष रख सकते हैं।
जी बिल्कुल, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, आप मेरा नंबर फ्लैश कर सकते हैं। और किसी को भी अगर किसी प्रकार से शिकायत करने में कोई परेशानी आ रही है या और भी कोई इस प्रकार की क्यूरी है किसी के मन में, तो वो मुझसे डायरेक्ट जो है कांटेक्ट कर सकता है।
आपका नंबर आप बता दें।
9406541359।
चलिए, ये नंबर आनंद जी का है और आप इस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं और आप अपनी जानकारी पहुंचा सकते हैं। और तमाम वो लोग जो जिस इस तरह की फिल्मों के ज़रिए, वेब सीरीज़ के ज़रिए या तमाम चलचित्र के माध्यम से आहत होते हैं, विज्ञापनों के ज़रिए भी वो अपने पक्ष पहुंचा सकते हैं। कई भगवान के जो किरदार हैं उनको ये विज्ञापन में शामिल कर लेते हैं, पता नहीं किस तरह से सोच रखती है। एक कुछ समय पहले एक किताब के ज़रिए मुझे मालूमात हुई थी कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI, उसका एक एजेंडा है कि भारत को सांस्कृतिक तौर पर विखंडित करना, तोड़ना मरोड़ना। और कहीं ना कहीं बॉलीवुड जिस तरह से जब उसका इस्तेमाल हो रहा है, ये हैरान कर देने वाली बात है। और सोचनी पहलू है कि वाकई में बॉलीवुड को क्या ज़रिया बना दिया गया है ISI ने अपनी गतिविधियों के लिए। और जिस तरह से भारत के जो सनातन धर्म को जात पात में बांटते हुए दिखाना, उनके देवी देवताओं को अपमानित करना, उसका ज़रिया जो बॉलीवुड बन रहा है, ये निश्चित तौर पर हमारे जो एजेंसीज़ हैं वो उसमें देखेंगे कि क्या वाकई में इसका इस्तेमाल हो रहा है। क्योंकि कई बार अच्छी फिल्में भी बनी बॉलीवुड में, लेकिन जो स्तर अब गिरता जा रहा है और जो लगातार जिसको फ्रिक्वेंसी बढ़ती जा रही है और जिस तेज़ी से इस तरह की फिल्में और वेब सीरीज़ और विज्ञापन सामने आ रहे हैं, वो निश्चित तौर पर जाँच का विषय है। और हम आनंद शर्मा जी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देंगे, उन्होंने एक बड़ा मुहिम यहाँ पे छेड़ी है और आप भी आनंद शर्मा जी की मुहिम से जुड़िए। और अगर आपको इंडिया फर्स्ट का प्रोग्राम अच्छा लगा, आप क्या कुछ जानना चाहते हैं हमें कमेंट कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और निश्चित तौर पर इस मुहिम का हिस्सा बने। नमस्कार।